हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? Monika desi vlogs में आपका वेलकम करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स, मैं आई हूँ बाड़े में और बाड़े में आई हूँ मैं लकड़ी लेने के लिए, क्योंकि मेरी ननद वगैरह, मेरी ननद भी आई है, मेरे नंदोई आए हैं छोटे वाले, तो उनके लिए मैं खाना बनाऊँगी।
जब भी हम घर से निकलते हैं तो घूंघट निकाल के निकलना होता है। गाँव में ये रिवाज नहीं है कि मुँह उठा के चल दिए। और बड़े बुज़ुर्ग मतलब हमारे रिवाज है घूंघट का और बड़े बुज़ुर्ग का मान सम्मान सा होता है ये। चाहे इसको आप लोग प्रथा मानो, चाहे कुछ भी मानो।
लकड़ी लेने आई थी और लकड़ी लेके जाके फटाफट उनके लिए खाना बनाऊंगी, क्योंकि वो वापस घर जाएंगे तो, तो सासू माँ और सब कह रहे थे कि पूड़ी बना दें कि ये खा, खाना खा के चले जाएंगे। तो अभी तीन बज रहे हैं टाइम, मतलब हमारे जल्दी ही बनाते हैं तो हम लोग जल्दी खाने में लग जाते हैं और फिर कोई गेस्ट आ जाता है तो और जल्दी खाना बनाते हैं। तो इसलिए मैं आई थी बाड़े में लकड़ी लेने के लिए। तो ये लकड़ी लेके जा रही हूँ मैं वापस, और जाने के बाद मैं जस्ट फटाफट खाना बना दूँगी उनके लिए, जो भी बनेगा। वैसे तो दाल बाटी बनती है, पर आज शायद पूड़ी बनेगी, क्योंकि पूड़ी के लिए बोल रहे हैं। तो चलें लेके चलते हैं लकड़ियाँ। और ये लेके आई हूँ मैं चूल्हा जलाने के लिए, जो मक्की आती है ना अपने, उसकी डंठल है ये सारी, जो इसे चूल्हा ज-, अच्छा जलता है। और ये पिछले साल के डंठल है सारे, जो इसके जो पत्ते वगैरह होते हैं गाय खा जाती है, बाकी पुराने हो जाते हैं तो चूल्हा जलाने के काम में आता है। तो इसको भी मैं साथ में लेके जाऊंगी।
जब भी मैं गांव जाती हूँ तो मेरा एक रूटीन बना हुआ होता है और बहुत बिज़ी रूटीन होती है, मेरी बहुत बिज़ी लाइफ होती है, तो मुझे अच्छा लगता है। मैं जहाँ रहती हूँ ना वहाँ पे इतना काम नहीं होता है, पर गांव में क्या है कि सोचने का टाइम भी नहीं मिलता है, ना कुछ एक्स्ट्रा दिमाग में चलता है।
कड्डी और उसके लिए तैयारी कर रही हूँ मैं, और दोनों नंदे बाहर तैयारी कर रही है खाने की। इसमें मैं थोड़ा सा बेसन घोल लूँगी, फिर तड़का लगाऊंगी बाहर जाने के बाद में।
मेरे साथ में मेरी दोनों नंदे भी बराबर हेल्प करवा रही थी, एक आटा लगा रही थी और एक जो मीठे पुए का गोल होता है वो कर रही थी। मीठे पुए हमारे बनते ही बनते हैं, क्योंकि फिर अभी नवरात्रे चल रहे हैं तो माता जी की धूप लगानी है, उनके भोग लगाना है, तो मीठे पुए का ही लगता है। हमारे रिवाज है ये कि मीठे पुए बनते ही हैं, चाहे कौन सा भी त्यौहार होता है। तो शुरू से हमारे यही परंपरा रही है कि मीठे पुए बनाते हैं। हाँ खैर कई अब प्रसाद भी लाने लग गए हैं लोग, कई तो प्रसाद भी चढ़ाते हैं, पर अधिकतर हम लोग मीठे पुए का ही प्रसाद चढ़ाते हैं, भगवान जी को भोग उसी का लगाते हैं। और दोनों नंदे बराबर मेरी हेल्प करवा रही थी। और यहाँ मैं पहले निकालूंगी मीठे पुए, क्योंकि, क्योंकि धूप लगानी इसलिए।
एक बार धूप लग जाएगी ना, माता जी को भोग लग जाएगा तो उसके बाद में खाना खा सकता है, कोई भी मतलब खाना खा के अपने अपने जा सकता है, ताकि लेट ना हो। तो मैं वही कर रही थी। बच्चे भी मेरे बैठे थे कि कब मीठे पोहे बने, कब खाएँ, क्योंकि मीठे पोहे को शौक़ है इनको भी। इसमें छोटे वाले को ज़्यादा शौक़ है कि जैसे मीठे पोहे बने, मम्मी मेरे को तो दे ही दो, वो चारों ओर घूम रहा था। तो मैं उसको यही बता रही थी कि एक बार बड़े पापा को धूप लगा लेने दे, उसके बाद में मैं तुम सबको दे दूँगी। और इनको भी, इनके भी खूब सारी गायें, भैंस हैं। मैं जो छोटी वाली ननद आई थी उसके तो वापस जाके इनको दूध निकाला था गाय भैंस का। इसलिए मैं जल्दी कर रही थी कि ये लेट ना हो, ताकि इनके भी जाके टाइम से, क्योंकि इनके भी सासू माँ है, बच्चे वही हैं। तो खाना तो मैंने इनके पैक कर दिया था, पर फिर भी जो सासू माँ है वो भी एजेड है तो उनके लिए अलग से खाना बनता है। वो सब्ज़ी से रोटी नहीं खाते हैं, वो हमेशा दूध से ही खाते हैं। तो जो बुज़ुर्ग आदमी होते हैं ना, जो उनकी शुरू से आदत हो जाती है तो वो वैसे ही खाते हैं। जैसे मेरे ससुर जी हैं, उनको और सास को गायें रखने का शुरू से शौक़ है और उनको अच्छा लगता है तो वो रखते हैं। अभी कितनी दिक्कतें आए चाहे, पर वो गायें तो रहेगी, किसी को देने भी नहीं देते। वैसे ही जो गाँव में लोग होते हैं वो एक दूसरे के कभी भी दूध लेने नहीं जाते हैं। वो अपने घर का ही दूध, घी, छाछ सब अपने घर का ही खाते हैं अधिकतर। बहुत कम ऐसा होता है कि हाँ कभी जैसे गाय दूध नहीं दे रही है तो जैसे छाछ वगैरह ले आते हैं, मगर दूध तो नहीं लाते हैं। गाँव में ये होता है अक्सर। और यहाँ निकल गई थी मेरी गर्मा गर्म पूड़ियाँ, जो कि जो खाने वाले हैं वो गर्मा गर्म खाए और ज़्यादा लेट ना हो और अपने अपने जा सके। साथ के साथ में मेरी दोनों नंदे हेल्प करवा रही थी मेरी बराबर से ही। मैं अकेले काम नहीं कर रही थी। अभी सासू माँ की तबीयत ख़राब चल रही है तो उनको ऐसा एहसास नहीं होना चाहिए कि मेरी बेटियों की कोई देख रेख नहीं कर रहा है या फिर मेरी बेटियों को कोई पूछ नहीं रहा है। अगर मैं ठीक होती तो मैं अपने बच्चों को ख़ुद को अपने हाथों से खाना खिला के भेजती। तो ऐसा उनको एहसास नहीं होना चाहिए। उनको खुशी होनी चाहिए कि मैं जैसे अपने बच्चों का ख़याल रखती हूँ, वैसे मेरी बहुएँ भी मेरी बेटियों का ख़याल रखती है। और कोई भी माँ हो ना तो माँ का दिल तो एक जैसा होता है। तो जैसे मैं अपनी मम्मी के जाती हूँ तो मेरी मम्मी भी मुझसे उम्मीद करती, मेरी भाभी से उम्मीद करती है कि मेरी बेटियाँ आई है तो उनके लिए कुछ अच्छा बनाए, अच्छे से खिलाए पिलाए उनको, फिर उनके ससुराल वापस भेजे। वैसे ही इनको लगता है और इनकी सब बच्चों में बहुत अच्छे से केयर की है तो इनको सच में कभी मतलब इन्होंने भूखे नहीं जाने दिया। चाहे मतलब बेटियों की बात नहीं है, कोई भी आए, क्योंकि हमारे जल्दी खाना बनता है तो किसी को भूखा नहीं जाने देते हमारे यहाँ से बहुत कम ऐसे जाते हैं, बाकी सब लोग खाना खा के ही जाते हैं अधिकतर हमारे यहाँ से।
तो उनको मतलब मेरी सासू माँ को एहसास नहीं होना चाहिए कि यार आज मैं ज़िंदा हूँ तो भी मेरे बेटियों का ये हाल है तो कल को पता नहीं क्या होगा। तो ऐसा नहीं लगना चाहिए। जैसे वो केयर करते हैं, कोशिश मैंने उतनी ही की है कि मैं उनकी लड़कियों का उतना ही ख्याल रखूँ, वैसे ही रखूँ जैसे वो रखते आए। और यहाँ पे ये लोग खाना खा के वापस जा रहे थे क्योंकि इनके भी घर पे काम था तो। और तो आप लोगों का आज का मेरा ब्लॉग कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और मेरे चैनल पे आप पहली बार हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए प्लीज़। और वीडियो को like, share. Thanks for watching.